Hello friends, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. आप सभी का आज की सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे micro lesson plan Hindi subject का। तो पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा। अगर आप लोगों को प्रस्तावना कौशल के ऊपर एक शिक्षण योजना, सूक्ष्म शिक्षण योजना बनानी है हिंदी सब्जेक्ट की, तो काफ़ी अच्छा टॉपिक है। उप विषय इसका व्याकरण है, तो काफ़ी आप लोगों को पढ़ाने के टाइम पे भी आसानी होगी। व्याकरण का चैप्टर पढ़ाने में थोड़ी सी आसानी इसलिए होती है क्योंकि इसमें टॉपिक आपको टाइम मिल जाता है थोड़ा सा एक्सप्लेन करने का, जब आप इसका जो लेसन प्लान है वो बनाएंगे उस टाइम पे। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। और रेगुलर बेसिस पे अगर आप लोगों को micro teaching की ज़रूरत है या फिर आपको लेसन प्लान की ज़रूरत है या फिर आप यूपी टेट, सी टेट या फिर सुपर टेट की तैयारी करना चाहते हैं तो आप Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए। Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक काम करना है जो कि बिल्कुल फ्री है। नीचे सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ बटन होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही साथ Bell icon आएगा, घंटे का निशान आएगा, उसको दबा के ऑल notification ऑन कर लीजिएगा। तो अब चलते हैं आज के यहाँ पे सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना की वीडियो पे। यहाँ पे देखिए, सबसे ऊपर आपको सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना लिखना है। उसके बाद विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में आप ये micro teaching पढ़ाने के लिए जाएंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं हमारी जो आज की कक्षा है वो आठवीं है, वर्ग है ब, विषय है हिंदी का, उप विषय है व्याकरण, कालांश यानी कि पीरियड है सेकंड पीरियड, द्वितीय द्वितीय यानी कि कक्षा आठ के सेक्शन बी में हम सेकंड पीरियड में जाएंगे इस चैप्टर को पढ़ाने के लिए। अवधि है मानक, जो मानक अवधि होती है सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना की वो पाँच से सात मिनट होती है। इसके बाद दिनांक लिखना है, जिससे ये पता चलता है कि आपने कौन सी micro teaching किस डेट को की थी। और अगर आप कक्षा की जगह पे यहाँ पे कक्षा छः भी लिख सकते हैं, सात भी लिख सकते हैं, क्योंकि ऐसा टॉपिक है आज का कि वो छः सात आठ तीनों क्लासेस में पढ़ा सकते हैं। इसमें कोई बाध्यता नहीं है कि वो कक्षा आठ के लिए ही हो। आप देख सकते हैं हमारा जो प्रयुक्त कौशल होगा, यहाँ पे प्रयुक्त कौशल भी आपको लिखना होता है। प्रयुक्त कौशल है आपका प्रस्तावना कौशल। इस कौशल के अंतर्गत आपको प्रस्तावना निकलवाना होता है, अपना प्रकरण निकलवाना होता है प्रस्तावना प्रश्न के द्वारा। इसके बाद आपको प्रकरण लिखना है। प्रकरण हमारा आज का है विशेषण। लेकिन जब आप श्यामपट्ट कार्य करेंगे, इतनी सारी चीज़ें जो आपको दिख रही हैं विद्यालय के नाम से लेके प्रयुक्त कौशल तक, ये सारी चीज़ें आपको श्यामपट्ट पे भी लिखनी होती हैं पाँच से सात मिनट के अंदर ही। उसके बाद आपको प्रस्तावना के प्रश्न के द्वारा अपना प्रकरण भी निकल निकलवाना होता है उसी पाँच से सात मिनट के अंदर। तो लेकिन जब आप अपना श्यामपट्ट कार्य करेंगे तो आप प्रकरण लिख दीजिए खाली, उसके आगे खाली स्थान छोड़ दीजिए। आपको प्रकरण के सामने विशेषण नहीं लिखना है वहाँ पे, यानी कि प्रकरण का नाम नहीं लिखना है, क्योंकि आप प्रस्तावना के द्वारा बच्चों से प्रकरण निकलवाएंगे। अगर पहले ही प्रकरण का नाम लिख देंगे तो बच्चे आपके प्रकरण को आसानी से बोल देंगे। तो वहाँ पे खाली स्थान छोड़ दीजिएगा। जब आप बच्चों के द्वारा अपने प्रस्तावना प्रश्न के द्वारा बच्चों से प्रकरण निकलवा लेंगे तब यहाँ पे आके फिल कर दीजिएगा।
आपको दिखाना है तो यहाँ पे मैंने पहले दिखा दिया, प्रकरण का नाम है विशेषण। अब इसके बाद प्रस्तावना कौशल के जो घटक होते हैं, प्रस्तावना कौशल के घटक देख लेते हैं कि प्रस्तावना कौशल में कौन-कौन से घटक यूज किए जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, पहला यहाँ पे घटक है छात्रों के पूर्व ज्ञान का उपयोग। पूर्व ज्ञान का उपयोग इसलिए करते हैं क्योंकि बच्चों का पूर्व ज्ञान यहाँ पे जांचा जाता है कि उनको कितना नॉलेज, उसी के अनुसार यहाँ पे प्रश्न बनाए जाते हैं। दूसरा प्रश्न है कथन एवं प्रश्नों को मूल पाठ से जोड़ना। जो भी आप प्रश्न पूछेंगे उस चैप्टर से चैप्टर से मिलता जुलता होना चाहिए। कथन श्रृंखलाबद्ध, यानी कि जो आप प्रश्न पूछेंगे वो श्रृंखलाबद्ध होना चाहिए, यानी कि पहले प्रश्न का जो उत्तर आएगा दूसरा प्रश्न उसी उत्तर से बनेगा, दूसरे प्रश्न का जो उत्तर आएगा तीसरा प्रश्न उसी से बनेगा। इस तरीके से क्रमबद्धता होनी चाहिए। प्रस्तावना अवधि विस्तार समुचित, यानी कि जो प्रस्तावना की जो अवधि है, मानक अवधि है पाँच से सात मिनट, उसी में आपको कंप्लीट करना है। पाँच सात मिनट की जगह पे आठ मिनट हो जाएगा तो चलेगा, तो थोड़ा बहुत इधर उधर होगा तो चलेगा, लेकिन जैसे सात मिनट की जगह आपका दस मिनट के ऊपर जाने लगेगा तो वो नहीं मानक अवधि, वो गलत हो जाएगा आपका। छात्र, पांचवा पॉइंट है छात्रों का ध्यान आकर्षण एवं अभिप्रेरणा। आप प्रस्तावना प्रश्न के द्वारा बच्चों को आकर्षित भी करेंगे अपनी तरफ, जिससे बच्चे आपके प्रश्न को अच्छे से सुनेंगे, और उनको अभिप्रेरणा भी दीजिए, उनको प्रोत्साहन भी दीजिए अगर वो बच्चे आपके प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं तो। छठवां पॉइंट है उत्साहपूर्वक प्रस्तावना का प्रस्तुतिकरण। और टीचर हैं आप, छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका हैं, तो आप, आपके अंदर उत्साह होना चाहिए उस चैप्टर को पढ़ाने के लिए। अब इसके बाद आता है आपका सातवां यहाँ पे पॉइंट। सातवां पॉइंट है, देख लीजिए, समुचित उपकरणों एवं साधनों का प्रयोग। आप जो टीचिंग लर्निंग मटेरियल ले जाएंगे, टी एल एम जिसको कहते हैं, वो सही तरीके से आप यूज करें, कब किसका यहाँ पे प्रयोग करना है वो सारी चीज़। जैसे संकेतक ले जाएंगे आप तो उसका कब प्रयोग करना है, चार्ट का प्रयोग कब प्रयोग करना है, लेखन का कब प्रयोग करना है, ये सारी चीज़ें होती हैं यहाँ पे उपकरण का सही ढंग से प्रयोग करने में। अब उसके बाद यहाँ पे आता है आपका हेडिंग पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में देख लीजिए आपको लिखना है यहाँ पे, छात्र व्यक्ति, वस्तु और स्थान की सामान्य जानकारी रखते हैं। अब यहाँ पे पूर्व ज्ञान आपने एज्यूम कर लिया कि बच्चों को ये सब नॉलेज है। अब उसके बाद आता है आपका प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न में तीन कॉलम बनाने होते हैं, क्रम संख्या, छात्राध्यापक कथन, छात्र छात्रा की क्रिया, और लास्ट में कहीं कहीं पे घटक बनाया जाता है और कहीं कहीं पे घटक का कॉलम नहीं रखते हैं, लेकिन घटक का कॉलम जरूर रखना चाहिए। तो टोटल चार कॉलम हो जाएंगे यहाँ पे। और छात्राध्यापक कथन की जगह अगर लड़की हैं आप तो छात्राध्यापिका कथन हो जाएगा यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे देखिए एक चीज़ यहाँ पे और ध्यान दीजिएगा कि प्रश्नों के यहाँ पे जो प्रस्तावना प्रश्न होता है इसमें दो तीन चीज़ें ध्यान में रखनी होती है। जो चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे घटक में स्टार्टिंग में बता दिया था तीन पॉइंट, वो चीज़ें, और इसके साथ ही साथ एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रस्तावना प्रश्न कम से कम तीन पूछ के अपना प्रकरण निकलवाना होता है, और ज़्यादा से ज़्यादा छः प्रश्न आप पूछ सकते हैं अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न है, छात्राध्यापक यहाँ पे पहला प्रश्न पूछेगा बच्चों से, बच्चों आपका किसी बच्चे से आप पूछ लीजिए, बच्चे आपका नाम क्या है, तो बच्चा बताएगा जो भी उसका नाम होगा। यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए श्याम लिखा गया है। फिर दूसरा प्रश्न बनेगा, श्याम आप किस शहर में रहते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा बच्चे का जो भी शहर होगा, वाराणसी यहाँ पे लिखा गया है, जो भी आपका शहर होगा वो लिख दीजिएगा। वाराणसी भी लिखना है तो लिख सकते हैं आप। उसके तीसरा प्रश्न बनेगा, श्याम आपका हो गया व्यक्ति, वाराणसी आपका हो गया स्थान। तो यहाँ पे तीसरा प्रश्न फिर बना दीजिए कि व्यक्ति, वस्तु और स्थान का बोध कराए उस शब्द को क्या कहते हैं। तो बच्चों को ये सारी चीज़ें तो पता है, संज्ञा के बारे में तो उनको नॉलेज होगी, कक्षा पाँच में पढ़ा दिया जाता है उनको। तो यहाँ पे बच्चे बता देंगे संज्ञा, व्यक्ति, वस्तु और स्थान के का बोध जो कराता है सब, उसको संज्ञा कहते हैं। अब चौथा प्रश्न यहाँ पे फिर पूछिए बच्चों से, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाने वाले शब्द क्या कहलाते हैं या फिर क्या कहे जाते हैं। तो संज्ञा के स्थान पे जो शब्द प्रयोग प्रयोग किए जाते हैं उन शब्दों को बच्चे बता देंगे सर्वनाम कहते हैं। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा आंसर सर्वनाम। अब जैसे ही सर्वनाम मिला, संज्ञा मिला, अब पांचवा प्रश्न आप बना सकते हैं। संज्ञा व सर्वनाम के शब्द, सर्वनाम शब्दों की विशेषता को बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं। तो यहाँ पे बच्चे बता देंगे विशेषण कहते हैं। संज्ञा और सर्वनाम की जो विशेषता बताता है उसको विशेषण कहते हैं। अगर बच्चे यहाँ पे नहीं बता पाते हैं इस क्वेश्चन का आंसर, तो यहाँ पे ये प्रश्न बन जाएगा उनके लिए समस्यात्मक प्रश्न। तो यहाँ पे रोक दीजिए, जैसे समस्यात्मक प्रश्न बनेगा तो आप उसकी यहाँ पे उद्देश्य कथन अपना बोलिए। अगर नहीं बनता है समस्यात्मक विशेषण निकल आता है तो अच्छी बात है। तो बच्चों से बता, को बताइए उद्देश्य कथन में आप कि यहाँ पे देख लीजिए उद्देश्य कथन लिखा गया है। उद्देश्य कथन लिखिए इस तरीके से और बोलिए वहाँ पे जैसे बोलेंगे उस तरीके से। श्यामपट्ट पे जो आपने स्टार्टिंग में अपना प्रकरण नहीं लिखा था, सिर्फ प्रकरण लिख के छोड़ दिया था खाली स्थान, वहाँ पे प्रकरण का नाम लिख दीजिए विशेषण। और उसी के साथ ही साथ यहाँ पे अपना उद्देश्य कथन बोलिए क्लास में, छात्रों या फिर बच्चों आज हम लोग हिंदी विषय के व्याकरण में विशेषण का विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे। तो ये हो जाएगा उद्देश्य कथन। बच्चों को अब पता चल गया है कि वो क्या पढ़ने वाले हैं और आपने श्यामपट्ट पे भी लिख दिया विशेषण, तो उन सारे बच्चों को ये पता चल जाएगा श्यामपट्ट को देख के कि अब उनको आप विशेषण के बारे में यहाँ पे विस्तारपूर्वक अध्ययन कराएंगे। तो ये था दोस्तों आज का यहाँ पे सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना की वीडियो। आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करिएगा अपने दोस्तों के साथ, किसी भी ग्रुप में जुड़े हैं, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, तो इस वीडियो के लिंक को शेयर करिए उनके साथ, जिससे उनको भी हेल्प मिले। Micro teaching से रिलेटेड अगर कोई चीज़ बनानी है उनको, अगर लेसन प्लान से रिलेटेड आपको लेसन प्लान कोई भी किसी भी सब्जेक्ट का लेसन प्लान बनाना है तो उनकी हेल्प हो सकेगी। और हेल्प करना काफ़ी अच्छी बात है। जिस तरीके से मैं यहाँ पे आप लोगों की हेल्प कर रहा हूँ, वैसे आप भी चाहें तो अन्य स्टूडेंट के अपने दोस्तों की हेल्प कर सकते हैं शेयर करके। और अगर रेगुलर बेसिस पे आप लोग lesson plan, micro teaching lesson plan या फिर कोई भी कंपटीशन के से रिलेटेड, वन डे एग्जाम से रिलेटेड कोई भी आप अगर तैयारी करना चाहते हैं तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए। जुड़ने के लिए सिर्फ आपको एक काम करना है, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब करना है और साथ ही साथ Bell icon को दबा के रखना है, जिससे मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूँ यहाँ पे तो उसकी notification आप तक पहुँच जाए और आपको पता चल जाए कि आपके लिए वीडियो, इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपकी हेल्प के लिए आ गई है, उसको आप देख के अपने नॉलेज को इम्प्रूव कर सकें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।